पिर यह विद्ध हारती हो फिर यह दोस्तों हम आपको 40 की टेबल कम्प्लीट कराएंगे आप अरहाम से इस मेथड के द्वारा एक से लेकर 100 तक की टेबलें कम्प्लीट कर सकते हैं और निकाल सकते हैं आप को याद करने की जरूरत नहीं है इस मैथड के दुवारा आप जिंदिगी भर नहीं भूलेंगे देखिए क्या है चालिस को आपका क्या होता है चालिस में आपका चार और जीरो अंग होते हैं तो चार को आपने यहां लिख दिया 28, 4, 8 आपका 32, 4 नीमा 35, 4 धाम 40, तो आपका 4 वाला टेबल कम्पिलीट हो गया, इसी तरीके से आप 0 वाला टेबल कम्पिलीट करेंगे, तो 0 वाले में तो 0, 0 होता है, आपने लिख दिया, 0, 0, 0, अब जड़ा आप ध्यान दें, आपकी टेबल जो 40 की है, 40 में 4 और 0, मतलब 4 का टेबल कम्पिलीट हो गया, और आपका 0 का, अब आप देखी किस तरीके से आपका निकल करा रहा है, 4 और 0 को आप यहीं लिखेंगे मतलब 40 हो गया इसी तरीके से आप 8 और 0 को लिखेंगे तो आपका 80 हो गया इसी तरीके से आप 12 और 0 को लिखेंगे तो आपक क्या हो जाएगा 120 इसी तरीके से आप 60 और 0 को लिखेंगे तो 160 इसी तरीके से आप 20 और 0 को लिखेंगे तो आपकर 200 इसी तरीके से आप 24 और 0 को लिखेंगे तो 240 इसी तरीके से आप 2800 को लिखेंगे तो 280 इसी तरीके से आप 3200 को लिखेंगे तो 320 इसी तरीके से आप 36 और 0 को लेखेंगे तो 360 इसी तरीके से आप 40 और 0 को लेखेंगे तो आपका 400 तो यह आपका 40 वाला टेबिल कंपलीट हो गया यह आपका 40 वाला टेबिल कंपलीट हो गया देखें किस तरीके से हम बता दे रहें 40 एकम 40 दूनी असी तीन आपके 120 चौका आपके 160 और 40 पंजे 240 च्षक केतने होते हैं 240, 47, 28, 48, 320, 49, 360, 40 धाम, 400 तो इस तरीके से आप अराम से इस मैथड से अराम से एक से लेकर 100 तक की कोई सी बड़ी सी बड़ी संख्या का टेबिल निकाल सकते हैं आप अराम से इस मेथट से जिन्दगी भर नहीं भूलेंगे आराम से आपको याद रहेगा याद करने की कोई जरूरत नहीं है इस मेथट के यूज से ही आप अराम से याद रहेगा आपको क्योंकि बड़ी संक्थों का टेबल निकालना या याद करना मुश्किल रहता इस मेथड से आप अराम से निकाल सकते हैं आप वीडियो को सबसे पहले सबस्क्राइब करें ताकि आपको सबसे पहले इंपोटेंट प्राप हो